हेलो अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, बहुत अरसे बाद मैंने कुछ ट्रेड ले ली है और छोटा मोटा रिस्क तो लेना ही पड़ता है। तो अभी इधर यही है एम के आर पे सेवन नाइन्टी सेवन पे सेवन नाइन्टी थ्री अराउंड्स मैंने दो जगह लिमिट लगा दी है आठ सौ दस पे शॉर्ट्स का। लेकिन ये tradding जो है ना, ये अगर हम उसको तुक्का कहे तो भी गलत नहीं होगा। कुछ लोग कहते हैं कि एनालिसिस पर है, लेकिन नहीं, इसमें सब कुछ इसी तरह की चीज़ें नहीं चलती। लेकिन बहरहाल ये reef है, ठीक है, बी एन एक्स जो कि अभी shorts O P T R B G T C S T X B T C U N Swift तो बहुत अच्छा प्रोजेक्ट है, एम के आर जिम, ठीक है, सी जेड। लेकिन आप लोगों ने बस करना क्या है, रिस्क कम लेना है ताकि लिक्विडेशन ना हो और प्रॉफिट भी कम लॉस भी कम। तो इंशाल्लाह कामयाबी आपकी मुकद्दर में होगी। ये M K R seven nine seven आठ सौ दस का मैंने लिमिट लगा दी, इधर एम के आर आठ सौ पाँच में दोबारा बाइंग होगी, फिर इंशाल्लाह ये सात सौ तक गिरेगा कल परसों तरसों। बस सिर्फ यही है, आप लोगों ने ज़्यादा बिल्कुल नहीं लगाना, ऐसा ना हो कि बंदा फिर ट्रेड लेने के काबिल ही ना हो। तो I hope आप लोग वीडियो को देख के समझ गए होंगे। एक एक डॉलर लगा दिया करो, जिस कॉइन गेनर में ज़्यादा है आपको पता हो इन चीज़ों का कंफर्म नहीं पता तो इस पर <clears throat> बड़ा ट्रेड बिल्कुल मत लेना, ये बहुत डेंजरस है। अगर आपकी दो तीन चार ट्रेड अच्छी जा रही हो तो इसका मतलब ये नहीं कि आप अपना पोर्टफोलियो का आधा हिस्सा उसी एक ट्रेड के ऊपर मरकूज़ कर लो। अगर इसके ऊपर मैं अभी एक लाख डॉलर या एक लाख रुपीस भी लगा देता तो भी मुझे ये एटी एट एटी सेवन यानी कि सौ हंड्रेड परसेंट प्लस ये प्रॉफिट दे रहे हैं मुझे। पर इसका मतलब ये बिल्कुल नहीं है कि मैं इसके ऊपर अपना तमाम पोर्टफोलियो लगा दूँ और या तो अच्छा खासा गेन कर लूँगा या अच्छा खासा नुकसान उठा लूँगा। ना हमें अच्छा खासा नुकसान चाहिए ना अच्छा खासा फ़ायदा, क्योंकि जितना रिस्क लोगे ना तो ठीक है प्रॉफिट भी होगा इतना, लेकिन नुकसान भी बहुत ज़्यादा हो सकता है। तो आप लोग इधर देख सकते हो op op का भी मुझे सत्ताईस परसेंट प्रॉफिट मिल रहा है। मेरे सारे ट्रेड्स ये देखो, बहुत 93 परसेंट लॉस, चवालीस परसेंट प्रो, अट्ठाईस परसेंट प्रॉफिट, तीन परसेंट नुकसान, छियासी परसेंट प्रॉफिट, अट्ठावन परसेंट प्रॉफिट, इकतीस तीस तैंतीस नुकसान और पंद्रह अठारह परसेंट प्रॉफिट। तो यही है। अगर मैंने अभी tradding शुरू की तकरीबन पंद्रह दिन हो गए इस अकाउंट के ऊपर, पंद्रह बीस दिन हो गए तकरीबन, कितना हो अभी इसका पंद्रह दिन भी नहीं, ठीक है। ये मेरा न्यू अकाउंट था क्योंकि ओल्ड अकाउंट में प्रॉब्लम हो रही थी, तो अभी इसमें मुझे एक डॉलर का नुकसान आ रहा है, बाकी प्रॉफिट में हूँ। अगर इसको मैं क्लोज कर दूँ तो ये फोर्टी टू डॉलर से, और ये तकरीबन इस पंद्रह बीस दिनों में, बीस दिन लगभग हो गए, बीस दिनों में मेरे पास ये कितने डॉलर थे, पच्चीस डॉलर थे। पच्चीस डॉलर से अभी उनतालीस तकरीबन फोर्टी टू फोर्टी थ्री डॉलर तक जा रहे हैं।
तो बताने का मतलब सिर्फ यही है कि ज़्यादा रिस्क नहीं लेना चाहिए। पहले मैंने बहुत बड़े बड़े रिस्क लिए थे, प्रॉफिट भी बहुत बनाया मैंने, लेकिन वो पैसा मैं खा गया और इसके बाद बहुत मोटा मोटा नुकसान कर दिया मैंने। इसलिए इस बीच में मैंने एक दो तीन महीने बिल्कुल tradding ही छोड़ दी थी। अभी वैसे ही शौक़ हुआ, मैंने तकरीबन पाँच हज़ार छः हज़ार तक तकरीबन रिचार्ज करवाया और इससे लगा हुआ इंशाल्लाह आहिस्ता आहिस्ता, क्योंकि ज़्यादा रिस्क प्रॉफिट भी बहुत कमाया मैंने बड़ा रिस्क लेके। लेकिन अगर एक भी ट्रेड उलट पड़ता है ना तो बहुत बड़ा नुकसान होता है बंदे का। सो आप लोगों ने बिल्कुल प्रॉफिट के पीछे नुकसान नहीं करना है। जितना प्रॉफिट बर्दाश्त कर सकते हो, जितना नुकसान बर्दाश्त कर सकते हो, बस इसी हिसाब से चलते रहो तो अच्छा खासा होगा। पाँच छः हज़ार के पीछे मेरे बीस दिनों में कितने बन गए, तकरीबन चौदह हज़ार। तो ये चौदह हज़ार दिखा रहा है, लेकिन ये चौदह हज़ार नहीं है, बिल्कुल नहीं है, क्योंकि इसको मैं यूएसडी में अगर कन्वर्ट कर लूँ ना तो ये बहुत ज़्यादा बनते मेरे ख्याल से। लेकिन ये यहाँ पर सेटिंग में कर लेता हूँ आप लोगों को पीकेआर पे करेंसी रेट को मैं यूएसडी के ऊपर ना कन्वर्ट कर देता हूँ। ये कन्वर्ट हो गया, ये छप्पन डॉलर है, छप्पन पॉइंट सिक्सटी थ्री, ये इससे भी ज़्यादा है, लेकिन खैर है, छप्पन पॉइंट सिक्सटी थ्री। मेरे कुछ फंड दूसरे अकाउंट में पड़े, लूना क्लासिक पड़ा हुआ है मेरे पास, छप्पन पॉइंट सिक्सटी थ्री ज़र्फ अराउंड दो सौ तिरासी का, ओ सॉरी यार छप्पन पॉइंट है यार, छप्पन पॉइंट तिरसठ ज़रबे दो सौ तिरासी पी टू पी, तो सोलह हज़ार बन गए तकरीबन। और ये पाँच छः हज़ार के पीछे सोलह हज़ार, अराउंड दस हज़ार का प्रॉफिट हुआ मुझे पिछले बीस दिनों में। तो बस बताने का मतलब सिर्फ यही है कि आप लोगों ने वो ट्रेड छोड़ देना है जो प्रॉफिट पे। छप्पन तिरसठ, छप्पन बासठ, यानी कि बहुत कम रिस्क है, लेकिन बहुत प्रॉफिट भी उसी हिसाब से चल रहा है। तो इसको मैं यूँ ही रहने दे सकता हूँ, ठीक है। इसको छोड़ के ना फिर अगर बड़ा ट्रेड आप लोग लोगे ना तो आपको रात को ना नींद नहीं आएगी, उसी सारी रात उस ट्रेड के पीछे नज़र लगाए बैठे रहोगे और कभी प्रॉफिट होगा कभी नुकसान, तो बहुत मुश्किल से चलती है बंदे के सिस्टम। सो छोटे छोटे ट्रेड लिया करो, मोबाइल बंद कर लिया करो, फिर एक दो दिन बाद देखा करो, दो तीन घंटे बाद देखा करो, तो आप लोगों को पता चल रहा होगा कि मुझे कितने एक डॉलर तक का प्रॉफिट हो, आधा डॉलर का भी प्रॉफिट हो तो उसको गेन कर लिया करो, छोड़ दिया करो। New U N I B T C S T X seventy two G T C O P, O P इससे पहले एक डॉलर पे था, लेकिन इसका मैंने लिमिट लगा दिया ओ पी का। ओ पी का मैंने किधर लगाया है, O P O P O P O P इधर मैंने लगा दी, इंशाल्लाह आज रात तक गिरेगा। Two point seven, two point seven O P around कितना बनता है, two point seven, four point fifty two, इंशाल्लाह ये गिरेगा और अच्छा खासा गिरेगा। सो बस थैंक यू दोस्तों देखने के लिए, खुदा हाफ़िज़।